लोगतंत्र की नए परिवाशंडर रहे ये लड़ाई बनाने पर आमादा दिखती है क्या बीजिपी और सरकार भी ये विपक्ष की लड़ाई है या ये किसान अंदोलित हुए थे ये गयर राजनेतिक एक अंदोलन चुरूआ उसके बाद राजनेता आ जाते हैं अपनी सियासी रूप क्या मिला इस बजट में उन अत्तर दिन से वो अंदोलित हैं मैं इस वर्मा कितने परसंट खरीदारी होत हमारे देश का मीडिया अक्सल सरकार के नेताओं से सवाल करता दिखाई नहीं देता ऐसे बहुत कम मौक्य होते हैं जब मीडिया सरकार से सवाल करता हो पर आज हम न्यूज 24 के वरश्च पत्रकार संदीप चौदरी की बात करेंगे जो अपने शो में भाजपा नेताओं से तीके सवाल करते दिखाई देते हैं आज हम आपको उनकी कुछ हाल ही की डिबेट दिखाएंगे जिन में उन्होंने भाजपा की नेताओं से सवाल किये निउस 24 पर दीप सिद्दू के मुद्दे पर डिबेट हुई इस डिबेट में एंकर संदीप चौदरी ने दीप सिद तंत्र जो शर्मसार हुआ वो नौबत ना थी अगर यही एतियाद 26 को 11 दिन पहले बर अतली जाती इस रमसार तो देश हुआ और देश के साथ किसान को भी होना चाहिए अभी जो जिद्वीज जी ने जो कहा कि हमसे अंजाने में ये गलती हो गए उससे पहले टिकेश जी लोगों की सरकार होती है लोगों के लिए होती है लोगों की बनाई होती है लोगों को परिशानी होगी अब आज नहीं उठाएंगे यह लोगतंत्र की नहीं परिवासा गड़ रहे है नहीं लोगतंत्र की नहीं परिवासा नहीं है लोगतंत्र की नहीं परिवासा नहीं है लोगों का तंत्र, लोगों की व्यबस्ता, लोगतंत्र वो होता है News 24 पर किसानों द्वारा किये, चक्का जाम के मुद्दे पर डिबेट हुई इस टिपेट में एंकर सिंदीब चौधरी ने सरकार द्वारा किसान आंदौलन को लेकर दिये गए बियानों पर भाजपानेता से सवाल किये लेकिन भाजपानेता इस सवाल को तालते नजर आए पर एंकर ने ऐसा होने नहीं दिया और सवाल का सही से जवाब देने को कहा कि एक राज़के हैं दो राज़के हैं हम सब की जम्मेवारी है कि अगर वो एक राज़के भी नहीं एक जिले के भी हो तो भी हमारी जम्मेवारी है सरकार होने के नाते कि हम उनसे बातचीत करें और उनकी समस्चाओं को सुने और बाचीत जो भी हल निकलता है उसका हल निकाले नहीं इसको अगर सत्तापक्ष बनाम विपक्ष ये लड़ाई बनाने पर आमादा दिखती है क्या बीजेपी और सरकार भी ये विपक्ष की लड़ाई है या ये किसान अंदोलत हुए थे ये गयर राजनेतिक एक अंदोलन चुरूआ उसके बाद राजनेता आ जाते हैं अपनी सियासी रोप्यां सहिखने के लिए ये हर अंदोलन में होता है एक और डिबेट बजट के मुद्दे पर हुई इस डिबेट में भाजपानेता अपने जवाब में कॉंग्रेस पर निशाना साते नजर आए पर एंकल संदीब चौधरी ने उन्हें बीच में टोका और बजट में किसानों को कुछ मिलने को लेकर सवाल किया जिस पर विबाद को इधर उधर खुमाते नजर आए इंडोस्तान में कभी इस तरह के इतने इतने अस्तर में करीडारी हुई तो आप एक डाटा में दे दीजे मैं आपके दर्थकों से माफी मागलूंगा कितने परसंट खरीदारी होती है कितने परसंट खरीदारी होती है किसान जो उगाता है पाजपानेतां से सवाल होते रहने चाहिए क्योंकि वे अभी सत्ता में है और सरकार में रहते हुए उनके द्वारा लिये गए फैसलों की अलोचना भी होनी चाहिए ताकि उन कम्यों को दूर किया जा सके पंजाब टोडे रिपोर्ट पंजाब नहीं